नमस्कार, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं db live की स्पेशल रिपोर्ट। Shivraj Singh Chouhan को बीजेपी हाईकमान ने दक्षिण भारत भेज दिया है। दक्षिण के राज्यों में जाकर वो कमल खिलाने की कोशिश में जुट गए हैं, लेकिन वहां पर जाकर Shivraj Singh Chouhan अब किस तरीके से मोहन सरकार पर दबाव बना रहे हैं और वहां से Madhya Pradesh की राजनीति को साधने की कोशिश वो कर रहे हैं। अब बीजेपी हाईकमान ये सोच रहा था कि जिस तरीके से Madhya Pradesh में रहकर Shivraj Singh Chouhan लगातार लाडली बहनों और अपने भांजाओं की बात करते आ रहे हैं, अपने भांजों से मिल रहे थे, लगातार जनता के बीच जा रहे थे और बड़े-बड़े मुद्दे जो हैं वो उठा रहे थे, कहीं ना कहीं सरकार की भी मुश्किलें बढ़ रही थी और बीजेपी हाईकमान को भी Shivraj Singh Chouhan अपनी ताकत दिखा रहे थे। अब ऐसे में जल्द ही उन्हें नई जिम्मेदारी देकर उन्हें तेलंगाना भेजा गया और पहले से ही ये तय हो गया था। Shivraj Singh Chouhan ने जब जेपी नड्डा से मुलाकात की थी तभी उन्होंने कह दिया था कि दक्षिण के राज्यों में जाऊंगा और वहां पर काम करूंगा। लेकिन अब विकसित भारत की जो बात की जा रही है बीजेपी की तरफ से और जो यात्राएं निकाली जा रही है बीजेपी की तरफ से, उसमें अगर Shivraj Singh Chouhan को दक्षिण भारत भेजा गया है तो यही सोच समझकर भेजा गया होगा कि Madhya Pradesh की राजनीति से Shivraj Singh Chouhan आउट हो जाएंगे। अब Madhya Pradesh से इसीलिए बाहर भेजा गया, लेकिन वहां जाकर भी दिल जो है Shivraj Singh Chouhan का वो Madhya Pradesh के लिए धड़क रहा है, Madhya Pradesh की जो जनता है उसके लिए धड़क रहा है और लगातार वो जो मोहन सरकार है उस पर दबाव भी बना रहे हैं। दरअसल एक बड़ी खबर जो है वो आ रही थी और लगातार इस पर चर्चाएं भी हो रही थी, विपक्ष भी इस मुद्दे को उठा रहा था कि लाडली बहना योजना जो है उसे बंद करने की पुरजोर कोशिश जो है वो सरकार की तरफ से की जा रही। यहां तक कि कई सारे डॉक्यूमेंट जो है वो भी वायरल हो रहे थे और बताया जा रहा था कि इस योजना को जल्द ही जल्द बंद कर दिया जाएगा। लेकिन उसके बाद विपक्ष ने हमला बोला और Shivraj Singh Chouhan लगातार अपने बयानों में इसका जिक्र करते रहे, बहनों के बीच गए और ये कहते रहे कि हम आपको लखपति बनाएंगे और बहनों से ये कह रहे थे कि हम आपको पैसा दिलाएंगे, जो आपका हक है वो हम आपको दिलाएंगे। बहनें ये कह रही हैं कि नहीं, मुझे पैसा नहीं चाहिए, आप वापस चाहिए, आप मुख्यमंत्री बने। एक तरीके से Shivraj Singh Chouhan जनता के बीच जाकर ये बता रहे हैं कि आपने गलत किया है और अगर आपने मुझे यहां से हटाया है तो उसके बाद भी मैं अगर दक्षिण के राज्य में जाऊंगा तो वहां से भी Madhya Pradesh की सरकार के लिए मुश्किलें खड़ा खड़ी करता रहूंगा, मोहन सरकार पर दबाव बनाता रहूंगा। और ये बयान उन्होंने उस वक्त भी दिया था जब एक तरीके से बताया जा रहा था कि शिवराज के जो समर्थक लोग हैं उनको मंत्रिमंडल से हटा दिया गया है और उसके बाद भी उन्होंने कहा था कि सरकार को समय-समय पर याद दिलाऊंगा जो उनके काम है। तो Madhya Pradesh की राजनीति से दूर गए Shivraj Singh Chouhan ने तेलंगाना से Madhya Pradesh की राजनीति साथ दी है और वहां पर जाकर उन्होंने लाडली बहनों के लिए एक बयान जारी किया है। दरअसल आज 10 तारीख है और 10 तारीख के लिए बताया ये गया Shivraj Singh Chouhan की तरफ से कि 10 तारीख को बहनों के खाते में पैसे आ जाएंगे, बारह सौ पचास रुपए उनके खाते में आ जाएगा। ये Shivraj Singh Chouhan की तरफ से घोषणा कर दी गई है। बताया यह जा रहा है कि Shivraj Singh Chouhan इसलिए इस मुद्दे को उठा रहे हैं, इसलिए लगातार बयानबाजी कर रहे हैं ताकि सरकार पर दबाव बना रहे और जो वादे Shivraj Singh Chouhan ने चुनाव से पहले किए थे, कहीं ना कहीं उन वादों को पूरा करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध रहे, इसीलिए Shivraj Singh Chouhan बड़ा कदम उठा रहे हैं और वहां जाकर उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। क्या कुछ उन्होंने दिया है बयान और किस तरीके से मोदी के साथ साथ मोहन यादव की टेंशन बढ़ रही है, ये वीडियो आप देखें और उसके बाद बताएंगे कैसे इस बयान से मोहन यादव टेंशन में आ गए हैं। सुनिए Shivraj Singh Chouhan ने क्या कुछ कहा है।
आज दस तारीख है। Madhya Pradesh की मेरी लाडली बहनों, आज लाडली बहना दिवस है और आज ही आपके खाते में फिर 1250 रुपया आने वाले हैं। सभी बहनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरे लिए सारी बहनें देवी का ही रूप है और महिला सशक्तिकरण मेरे जीवन का मिशन है। अब लाडली बहनें लखपति बहनें बने, इसके अभियान में मैं जुटूंगा। मैं हमारे मुख्यमंत्री मोहन यादव जी को और उनकी पूरी टीम को धन्यवाद और बधाई देता हूं कि ये योजना निरंतर जारी रहेगी और Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार मां बहन बेटी और जन कल्याण में जुटी रहेगी। मेरी सभी बहनों को एक बार फिर बहुत बहुत शुभकामनाएं।
तो आपने सुना पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan ये कह रहे हैं कि सभी बहनों बहनों को एक बार फिर से शुभकामनाएं और लगातार वो दबाव Shivraj Singh Chouhan जो है मोहन यादव पर बना रहे हैं कि आप इस योजना को बंद नहीं कर सकते हैं, 10 तारीख आते ही मैं याद दिलाऊंगा। और इसीलिए 10 तारीख से पहले ही उनका बयान आ गया था और इससे पहले ही उन्हें दक्षिण के राज्यों में भेज दिया गया था कि 10 तारीख आते आते Shivraj Singh Chouhan यहाँ कोई बड़ा कारनामा न कर दें, कहीं बहनों के बीच में न पहुंच जाएं और वहां से कोई बड़ा ऐलान न कर दें, इसीलिए उन्हें दक्षिण के राज्यों में भेजा गया था। लेकिन वहां पर भी जाकर उन्होंने बयान जो दिया है वो लाडली बहनों के लिए दिया है और इसके साथ साथ उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर इसे पोस्ट भी किया है। अब आपको बता दें कि इससे कैसे मोहन यादव सरकार की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं। दरअसल अगर देखा जाए इस वक्त Madhya Pradesh में जो कर्ज है उसके तले मोहन सरकार दबी हुई है और लगातार जो योजनाएं, जो वादे चुनाव से पहले कर दिए गए थे, अब उसे पूरा करने के लिए मोहन यादव की सांसें अटक रही हैं कि कहां से पैसा आएगा और कैसे किया जाएगा। हालांकि केंद्र सरकार से कर्जा भी मोहन सरकार ने लिया है, लेकिन उसके बावजूद भी मोहन सरकार की टेंशनें जो हैं लेकिन उसके बावजूद भी मोहन सरकार की टेंशन जो है वो बढ़ती हुई नजर आ रही है। दरअसल एक मीडिया रिपोर्ट में यह बताया गया है कि इस तरीके से Madhya Pradesh की जो मौजूदा सरकार है वो कर्ज तले डूबी हुई है। तीन लाख पचासी हजार करोड़ का कर्ज जो है वो Madhya Pradesh सरकार पर है, मोहन यादव सरकार पर है। और अगर देखा जाए तो पांच हजार करोड़ का कर्ज जो है वो विधानसभा चुनाव के वक्त लिया गया था। अब इतनी जो भारी रकम किस तरीके से Shivraj Singh Chouhan ने अपने कार्यकाल में ली है और अब मोहन सरकार की जो है वो मुश्किलें बढ़ चुकी हैं। इसकी चर्चा लगातार हो रही है कि किस तरीके से मोहन यादव पर दबाव जो है वो Shivraj Singh Chouhan बना रहे हैं। अब इस पर सिर्फ Shivraj Singh Chouhan ही नहीं बल्कि विपक्ष भी लगातार ये सवाल पूछता आ रहा है कि मोहन यादव सरकार जो है वो आखिर किन इन योजनाओं पर क्यों बैन लगाने की कोशिश कर रहा है, क्यों इन योजनाओं की बंदी की बात जो है वो चल रही है। लेकिन अब ये जब कर्ज का मामला सामने आया तब ये पता चल रहा है कि मोहन यादव किस तरीके से टेंशन में है। एक तो बीजेपी हाईकमान से आदेश पर आदेश मिल रहे हैं, दूसरी तरफ Shivraj Singh Chouhan भी दबाव बना रहे हैं। दक्षिण की राजनीति में उन्हें भेजा गया, लेकिन वहां से भी वो लाडली बहनों के लिए पैगाम भेज रहे हैं, वहां से भी वो वीडियो जारी कर रहे हैं, वहां से भी वो बयान दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि 10 तारीख है, बारह सौ पचास रुपए जो है वो आपके खाते में आएंगे, पहले से ही उनके द्वारा घोषणा कर दी गई है। इसके साथ साथ वहां से नरेंद्र मोदी को भी साधने की कोशिश कर रहे हैं, पीएम मोदी के लिए भी बयानबाजी कर रहे हैं कि वो भगवान के दिए एक महान पुरुष है और इस तरीके से जो तारीफ है वो भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी कर रहे हैं, मोहन सरकार पर दबाव भी बना रहे हैं। तो Shivraj Singh Chouhan ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कहीं जाऊंगा नहीं, लेकिन यहीं पर रहकर इसी तरीके से बगावती सुर जो है वो अपनाते रहेंगे। इसके साथ ही पोस्टर विवाद को लेकर भी Shivraj Singh Chouhan ने एक बड़ा बयान दिया है। दरअसल जब मुख्यमंत्री पद से हटाया गया, यानी कि जब Shivraj Singh Chouhan को नहीं बल्कि मोहन यादव को मुख्यमंत्री बना दिया गया और दो उप मुख्यमंत्री बना दिए गए, तो उस वक्त तमाम बैनर पोस्टर लगे, लेकिन Shivraj Singh Chouhan को वहां पर नहीं रखा गया, उन्हें जगह नहीं दी गई। पोस्टर बैनर से Shivraj Singh Chouhan गायब नजर आए। अब इस पर Shivraj Singh Chouhan ने पिछले दिनों एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने इस पर बात करते हुए ये कहा कि जब मुख्यमंत्री रहो तो ऐसे लगता है जो नेता कार्यकर्ता है कि आपके जो चरण है वो कमल के समान है, कर कमल हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही आप मुख्यमंत्री पद से हटते हैं, जैसे ही आपसे पद छिनता है, वैसे ही फिर आप ऐसे गायब हो जाते हैं, पोस्टर बैनर से भी गायब हो जाते हैं, जैसे गधे के सर, जैसे गधे के सर से सींग गायब हो जाती है। Shivraj Singh Chouhan ने किस तरीके से यह बयान दिया था और यह चर्चा का विषय बना हुआ है। अभी भी ये बताया जा रहा है कि बीजेपी हाईकमान और जो मौजूदा सरकार है उस पर यह तंज Shivraj Singh Chouhan का बड़ा तंज था। क्या कुछ उन्होंने उस वक्त कहा था, सुनिए।
मुख्यमंत्री हैं तो भाई साहब आपके चरण तो कमल के समान हैं, कर कमल हो जाते हैं, चरण कमल हो जाते हैं।
और बाद में नहीं रहे तो होर्डिंग से फ़ोटो ऐसे गायब होता है जैसे गधे के सिर से सींग।
तो सुना आपने, एक तरफ Shivraj Singh Chouhan ये बता रहे हैं कि उनका मुख्यमंत्री पद छिन गया है और उसके बाद बीजेपी में उनकी कोई पूछ नहीं बची है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी वो बता रहे हैं कि कुछ भी हो, भले ही पद छीन लिया गया हो, लेकिन जनता के बीच जो पकड़ है वो मजबूत है और लगातार जनता के लिए लड़ाई लड़ता रहूंगा। और बहनों के लिए वो सरकार को भी एक चुनौती दे रहे हैं और सरकार से भी ये कह रहे हैं कि दबाव जो बनाने की बात लगातार चल रही है वो दबाव बना रहेगा और दबाव बनाने के लिए ही दक्षिण के राज्य से भी उन्होंने ये बयान दिया है। और इसके साथ ही बीजेपी के लिए भी ये बीजेपी हाईकमान जो है उसके लिए भी बड़ी चुनौती है, क्योंकि बीजेपी हाईकमान ने Madhya Pradesh की राजनीति से Shivraj Singh Chouhan को इसीलिए आउट किया था कि वहां जाकर वो Madhya Pradesh की राजनीति से आउट हो जाएंगे, वहां जाकर वो मोहन सरकार के लिए मुश्किलें खड़ी नहीं करेंगे, लेकिन वहां जाकर भी उन्होंने मोहन सरकार के लिए मुश्किलें खड़ी कर दी हैं। अब देखना यह होगा कि बहनों के खाते में कितना पैसा आता है और इस पर Shivraj Singh Chouhan किस तरीके से आगे क्या कुछ बयान देते हैं और Madhya Pradesh की राजनीति पर नजर गड़ी हुई है, नजर बनी हुई है कि आगे क्या कुछ होता है, क्योंकि खबर यह भी आ रही है कि बहुत सारे बीजेपी के नेता जो हैं वो नाराज हैं, वो पार्टी छोड़कर दूसरे पार्टियों में जा रहे हैं, कांग्रेस का दामन थाम रहे हैं। तो इस तरह की खबरें लगातार चल रही हैं। वैसे अगर देखा जाए तो Shivraj Singh Chouhan के जो समर्थक मंत्री थे, जब मंत्रिमंडल में उन्हें जगह नहीं मिली उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि मैं इससे निराश और हताश हूं और हमारे जो समर्थक हैं वो सवाल पूछ रहे हैं। तो ऐसे में बीजेपी के अंदर Madhya Pradesh में एक अंतरकला चल रही है और इसी के तहत Shivraj Singh Chouhan लगातार बड़े दांव चल रहे हैं। तो देखते रहिए dblive, मैं आंचल।